आज हमारे किचन में बनने जा रही है एक और विंटर रेसिपी। ये है beans और आलू की सब्ज़ी। सर्दियों में बहुत अच्छी beans मिलती है तो मुझे तो beans और आलू की सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा पसंद है और मेरे तरीके से बनाएंगे तो आप दो से तीन रोटी ज़्यादा ही खा लेंगे। तो इस तरह से बनाएंगे हम beans ki sabji. सबसे पहले हम ले लेते हैं एक कढ़ाई और ये कढ़ाई में हम डाल देते हैं तेल। आप कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं और मैंने यहाँ लिए हैं आलू, तो मीडियम साइज़ के कट कर लिए हैं मैंने आलू को। बहुत ज़्यादा छोटे भी नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा बड़े भी नहीं करेंगे। तो आलूओं को हमें गोल्डन कलर होने तक भूनना है, पक जाना चाहिए आलू, तब तक हम फ्राई करेंगे। और आलू को फ्राई करके हमने निकाल लिया है। अब हम उसी कढ़ाई में ले लेते हैं तेल, उसमें डाल देते हैं जीरा, उसमें डाल देते हैं अदरक, बारीक कटी हुई अदरक, बारीक कटा हुआ लहसुन और इसके बाद मैं डाल देती हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा देर इन्हें भूनेंगे। बस बहुत ज़्यादा इनका कलर चेंज नहीं करना है, बस थोड़ा सा भूनेंगे एक मिनट के लिए। अब हम इसमें डाल देते हैं प्याज और प्याज को भी एक मिनट ही भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देते हैं beans. तो beans को हमने इस तरह से कट करके रखा है, देखिए ये ज़्यादा छोटी भी नहीं है और ज़्यादा बड़े भी नहीं है, तो आप जिस तरह से कट करना चाहते हैं कट कर सकते हैं। तो मैंने थोड़े से ये मीडियम साइज़ के कट किए हैं, और कुछ लोग बड़े भी कट करते हैं। और beans को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है, बहुत ज़्यादा मैश ही नहीं करना है, बस दो मिनट के लिए ही इसे थोड़ा सा भूनना है, थोड़ा सा क्रंचीनेस रहना चाहिए beans में। तो दो मिनट के बाद हम इसमें डाल देते हैं हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और धनिया पाउडर डालेंगे। और सभी पाउडर डालने के बाद इसे हम फिर से चला देंगे और ताकि ये ज़्यादा ना भुन पाए इसलिए हम बस मसाला डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे टमाटर। ये देखिए बस मसाला हमने मिक्स किया है, थोड़ा सा भुना है। अब इसमें डाल देते हैं बारीक कटे हुए टमाटर। टमाटर डालने से कोई भी सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ जाता है और थोड़ा सा टेंगी टेस्ट भी आता है। और मैं डाल देती हूँ नमक, क्योंकि हमने डाला है टमाटर। और अच्छी तरह से भूनेंगे टमाटर को मैश होने तक। साथ ही में डाल देते हैं आलू जो हमने फ्राई करके रखे थे। ये देखिए इस तरह से हमें फ्राई किए हुए आलूओं को अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट फिर से भूनेंगे इसे हम। आलू डालने के बाद अब हम इसे भूनेंगे और दो से तीन मिनट भूनने के बाद इसे हम थोड़ा सा ढककर पकाएंगे ताकि अच्छे से मसाले आलू और beans में समा जाए। तो ये देखिए दो मिनट हम इसे ढककर पका लिए हैं और मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है, टमाटर मैश हो चुके हैं। तब हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा पानी। ये देखिए अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, एक चौथाई से भी कम पानी हम इसमें डालेंगे ताकि जो beans है और आलू है इसमें नमक अच्छी तरह से अंदर तक चला जाए। तो कोई भी सूखी सब्जी हम बनाते हैं बिना पानी वाली, तो थोड़ा सा पानी डालकर ढककर इस तरह से पकाने से अंदर तक नमक चला जाता है और मसाले चले जाते हैं। तो इस तरह से हमने ढककर सब्जी को पका लिया है और आलू और beans बहुत ही अच्छी तरह से पक चुके हैं, बिल्कुल भी इसमें कच्चापन नहीं है। ये देखिए, और beans भी कच्ची नहीं है, थोड़ा सा क्रंची है। और ये देखिए हाथ से दब रही है, बस इतना ही हमें beans चाहिए, बहुत ज़्यादा भूनना नहीं है, बहुत ज़्यादा तलना नहीं है। लास्ट में डाल देते हैं धनिया पत्ता और यहाँ तैयार हो चुकी है हमारी आलू और beans ki sabji. इसे आप टिफिन में रखिए बच्चों के।
या सुबह के नाश्ते में बनाइए या दाल चावल के साथ बनाइए। तो आप भी अपने घर में ज़रूर बनाइए आलू और beans की डिलीशियस सब्जी। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। Thanks for watching.